हेलो बच्चों, लेट्स रीट दीस कोश्चन, दा कोश्चन से देट, आफ दा फॉल्विंग, 0.10 मोलल एको सलूशन, विच वन विल एक्जिबिट दे लार्जेस्ट फ्रिजिंग पॉइंट डिपरेशन, इसके रिगार्डिंग यहां पर चार ओप्सन दिया गया है, इन चारों में से करेक्ट को अइडेटिफाई करना है, किसके लिए यहां पर फ्रिजिंग पॉइंट डिपरेशन जो होगा बच्चों, वो लार्जेस्ट होगा, तो सबसे पहले समझेंगे की कॉंसेट, अब की कॉंसेट यहां पर क्या लगने वाला है भच्चों, डिपरेशन इन, डिपरेशन इन, फ्रिजिंग पॉइंट, यहां पर क्या लग जाएगा, की कॉंसेट लग जाएगा, तो अब यहां पर देखेंगे, डिपरेशन इन फ् equal to i, यहाँ पर क्या होता है, want a factor into kf हो जाएगा into m हो जाएगा molality अब जो kf होता है, यह हमारा cryoscopic constant होता है, यह क्या है यहाँ पर, यह constant है बच्चों अब m यहाँ पर molality सबके लिए same ही दे रखा है, तो यह भी मान के चलेंगे क्या है, constant है सबके लिए same ही दे रखा है बच्चों तो अब यहाँ पर क्या करेंगे तो यानि delta t f is equal to क्या हो जाएगा, i, इसका मतलब delta tf directly proportional है, अगर i का value बढ़ेगा, तो delta tf का value बढ़ेगा, तो अब यहाँ पर i कैसे calculate करेंगे, जैसे kcl है तो i want a factor है, number of ions से calculate करेंगे, तो kcl में कितने ions present है यह हमको check करना पड़ेगा, इसको break करेंगे, तो यहाँ पर किस में break होगा इसके लिए k plus cl minus में, तो i का value कितना आजाएगा, इसके लिए 2 आजाएगा अब glucose है c6, h12, o6, तो यह तो break नहीं होगा, तो इसके लिए i का value कितना आजाएगा बना जाएगा, al2SO4 का whole thrice है तो al2SO4 की whole thrice को break करते है 2 al plus 3 3SO4 minus 2 तो value इसके लिए कितना रहा है total यहाँ पर बच्चो 2 यहाँ से 3 यहाँ से total i का value कितना रहा है total 5 आ जाएगा k2SO4 है, इसको break करते है k2SO4 को break करेंगा 2K plus SO4 minus 2 में इसके लिए i का value कितना रहा है i का value इसके लिए 3 आ रहा है बच्चो तो सबसे जएदा i का value कहा है al2SO4 का whole thrice में, aluminium sulfate में तो final answer क्या हो जाएगा, option c इसके लिए depression increasing point क्या होगा largest हो जाएगा final answer c हो जाएगा, this is your answer i hope you understood it well, all the best